नमस्कार, सुपागत है आप सभी का सीमडी सी आवाज पर आप देख रहे हैं खिलाडी नमबर वन राज एक्सपाइरी के दिन भाड़ते बाजारों में कुछ स्थिर्ता के साथ कारोबार है हमने शुरुआ थोड़ी सी फीकी जरूर की लेकिन इस समय आप देखिएगा उनीस साथ सो के पार निकलता हुआ बयाली संको की बढ़ध पर निफ्टी निफ्टी बैंक 65.2 पर है थोड़ा शान्थ है लेकिन हलकी बढ़ध दिखा रहा है मिट कैप इंडेक्स पर अगर आप ध्यान देंगे तो ये कुछ कर रहा है आउट पुफॉर्म 124 संको का इजाफा इधर साफ देखने को मिला है कुछ सिलेक्टिव पॉकिट्स है जहां पर कुछ मजबूती देखने को मिली है उसमें आप औलेंट गैस एक गिन सकते हैं चली ऐसे में हमारे जानकारों कि अब तक की रनीती क्या रही अब तक के रिटर्न्स कैसे थे वो आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे और कल दोपेर साड़े तीन बजे तक की तस्वीर आपकी स्क्रीन पर पहले लेकर आते हैं मैदान में हैं पंकज रांदर, समिट चाहान और आशीश कयाल अब आशीश कयाल 4.93% के रिटर्न्स के साथ आगे हैं इनके ठीक पीछे 4.63% के रिटर्न्स पंकज के लेकिन समिट किसी वज़ा से माइनस 8% के रिटर्न्स पर हैं अब क्या हुआ है कल के सत्र में और यहां से आगे क्या रिकावरी की राह रहेगी उस पर बातचीत करेंगे समिट दो ट्रेट्स तो आप कर रहे हैं कैरी मेरे ख्याल में यह माइनस 8 कैसे हुआ तो आप कुछ ट्रेट से एक्जिट करेंगे और कुछ नए से रेसे इस ट्रेट को फिर बैठाने की कोशिश होगी लेकिन लाजली समिट व्यू क्या बन रहा है मार्केट का क्यूंकि अब तो इंडेक्स में स्थिर्ता है यस देखे जैसे हमने कल भी बताया जो रेंज अभी उपर की तरफ शिफ्ट होगी है लो साइट पर अगर हम देखे तो हमें कल भी हमने देखा कि जादा हमने फॉल उप नहीं देखा एक गैप अपनी होने के बाद तो यहां पर इंडेक्स पर व्यू रहेगा और जो इंडेक्स है वो हमें लगता है कि और एक-दो दिन हमें कंस्वर्ट होते हुए मार्केट देख सकता है पंकज क्या लग रहा है इंडेक्स पर व्यू आ निफ्टी बैंक खासत और से अगर बात करते हैं तो अप्शन डेटा में काफी थहरा हो नजर आ रहा है ऑन 44,300 लेबल्स और 44,200 लेबल्स के ऊप्शन एक्टिविटी जो है वो बहुत स्टाइगन है अभी लग तो रहा है लेकिन ठहर ठहर के ऊपर जाने के उम्मीद रहेगी आज जो बैंक निफ्टी की एक्सपारी है उसके चलते थोड़ा सा हो सकता है कि ठहरा हो देखने मिले मार्केट में और फिर तेजी लोटी अचिछ आपकी अप्रोच क्या रहेगी अधिए हमारा जो स्टेंड है बाया उ पिर से बाय करने की राय होगी यहां पर टार्गेट है करीब निस एजार साथ सो साथ का उपर में और यहां पर अगर हम देखे तो पार्टिसिपेशन अक्रॉस दबोड है विक्टा स्मॉल के में भी काफी अच्छा पार्टिसिपेशन है यह पूरी की पूरी रैली अगर देखेंगे तो गैप के साथ है कल के दिन भी अच्छा गासा गैप अपन हुआ था साइडवेज वा तो ओवर आल जो रैली है यहां पर गैप के साथ है और यूजवली गैपिंग एक्शन इस डिरेक्शन में होता है तो ऐसे में चलते हुए मेरे क्याल से बैंक निफ्टी म रहने वाली है पंकर जी इस पर्टिक्लर ट्रेड में आज के दिन मैं दोगार पूछेंगे मैं पूछ रही है आज के लिए क्या रनीती है या मैं इंशुरंस कंपनी के साथ में जाना चाहूंगा मैं जैसी आरी जेनरल इंशुरंस के साथ में बहुत बढ़िया ट्रेड दिये हैं इन फैक्ट कल से रडार में था लेकिन आज सुबह से जिस तेजी नजर आ रही है सारे पारामिटर्स के ओबर बहुत पूलिश डावर्जन देखने मिला हुआ है 243.50 की रेंज में जैसी बाइक करने की सला रहेगी विल्ड स्टॉप लोस ऑप 230 और टार्गेट जो रहेगा वो 270 करेगा काफी अग्रेसिव बेट लग रहा है और कल क्रॉम्टिन कंजियूमर से इन्होंने एक्जिट कर लिया आज का नया सौधा GIC आरी है 270 टागेट और 230 के आसपास का स्टॉप लॉस समित का पोर्टफोलियो देखिए तो एक तो आज सुबह में ग्लेनमार्क फार्मा में स्टॉप लॉस टिगर हुआ है वेसलाइफ से इन्होंने एक्जिट कर लिया है कुछी देर पहले MRPL के ट्रेड को होल कर रहे हैं नया क्या जोडेंगे आप समित यहां पर हम सी इन्फो सिस्टम्स के साथ जाना जाएंगे स्टॉप हम देख रहे है कि एक कंसरोडिशन के दौर में है बट आज सुबह से इसमें जो सब्सक्राइब करें तो यहां पर 2120 के स्टॉप लॉस से सी इन्फो सिस्टम्स बाय करने की सला देल होएगी और 2480 का इसका टागेट होगा 2480 के लिए सी इन्फो सिस्टम्स जाने की मैप मैं इंडिया 4% ऊपर है काउंटर एक मोमेंटम ट्रेडर रहा है उसके बाद थुड 20 के आसपा stop loss लगेगा आशी जी आप क्या ट्रेड जोडेंगे देखे मैं जो ट्रेड जोडना चाहूंगा वो है FDC लिमिटेड यहां पर कापी अच्छा स्ट्रॉंग ब्रेकाउट आता हो नजर आ रहा है स्टॉक ने एक इन्वर्टेड एड एड और पैटन का भी ब्रेक के तो यह फिलहाल आपके लिए 440 के लिए तेजी का ट्रेड FDC में 385 का stop loss लगाना है और दो ट्रेड के साथ आप इस समय कंटिन्यू कर रहे हैं राइट उनो मिंडा और इंटलेक्ट डिजाइन बिलकुल दोनों ट्रेड अभी कह रही लॉंग में हैं ओके तो वो लॉंग स कोशिश करते हैं कुछ बाइसर के ट्रेड लें समयत आपका क्या एरादा है देखे कोइंसरेंटली जो यहां पर मेरा पिकता हो अब डेसी ता बट अल्री यह यहां पर पिक हो चुका है तो यहां पर पॉलिसी बाजार के साथ जाना चाहेंगे पॉलिसी बाजार एक इस बीच निफ्टी निफ्टी बैंक दोनों आपकी स्क्रीन पर आएंगे क्योंकि अब कुछ और तेजी बन रही है नेली 90 पॉइंट का इजाफा एक अच्छा उच्छा लाता हुआ निफ्टी में और निफ्टी बैंक भी 100.2 पर तो 40 पॉइंट का मोव देखने को मिला है पिछले पांच मिन्टों में रादर. ITC इस समय का टॉप ट्रेडिट काउंटर आपको दिखाई देगा इस घंटे इसका योगदान जादा आता हुआ. DVS LAB, SIPLA ये दूसरे कुछ काउंटर हैं जहां पर आधे-ाधे पसेंट की तेजी बनती दिखाई दे रही हैं. इस तरह का स्पाइक जो ITC में दिखा है, वैसा ही स्पाइक मेरे ख्याल में DVS और SIPLA में भी दिखने लगेगा. महाँ पर हम देख रहे हैं कुछ थोड़ा सा आक्शन जोर पकरता हुआ. ये है आपके लिए situation इस समय मार्किट की. लेके लेकर आते हैं आज बजाज फाइनांस का शेर. बजाज फाइनांस डे लो 69.31 उसके सामने अगर आप इस समय देखेंगे तो 72.72 के आसपास ट्रेट करता हुआ. एक अच्छा खासा gap down बना और उसके बाद स्टॉक में recovery देखने को मिली है और इस स्टॉक की हम चर्चा दरसल कल दोपेर से कर रहे हैं. आपको याद होगा कल दोपेर में काउंटर करीब करीब 2% करेक्ट होकर टिका था. और आज सुबह में हम आपको बता रहे थे कि RBI ने बजाज finance के खिलाफ action लिया है. Action लिया गया है दो particular products पर जो e-com और साथी साथ इंस्टा लोन देते हैं. Digital lending guidelines के नियमों का उलंगन किया है इन दो particular products के जरिए बजाज finance ने इसी लिए वो दरसल action RBI ने लिया है. अब company कहती है वित्य कारोबार पर उनका असर नहीं रहेगा, key fact statement जो अब तक जारी नहीं कर रहे थे, दोनों loan products पर अब जारी करना शुरू company कर चुकी है. यह अब तक का मामला है, stock तूटा, 4% गिरा और उसके बाद recovery आई है, लेकिन brokerages क्या कह रहे हैं इस मामले पर वो आपको बताते हैं. Macquarie ने एक detail report निकाली है, उन्होंने कहा है कि देखे, second quarter में 35 लाख नए customers बजाज finance ने जोड़े हैं, अब इन 35 लाख customers में digitally करीब EMI cards वाले जो customers हैं वो 6 लाख शामिल हैं, याने कि अगर आप total customer base इस particular quarter का आड़ देखें, तो उसमें digitally acquired customers नेली 19% के आसपास आते हैं. अब आईए उस तरह के products पर, जो EMI cards हैं, इसकी franchisee का base नेली 4.2 करोड का है, और जो digitally acquired किये जा रहे हैं EMI cards वो आकड़ा करीब 42 लाख के आसपास आता है, याने कि 10% EMI cards का business digital base से आता है, ये Macquarie साफ कहता है. नॉर्मली जब इस तरह की रोक लगती है, 12 से 18 महीने लगते हैं उसको सुलजाने में, लेकिन Macquarie को लग रहा है, क्यूंकि इन्होंने key facts statements इशू करना शुरू कर दिया है, ये मामला 12 महीनों के अंदर, याने कि एक साल में ही निपटता हुआ दिखाई देगा, वो एक positive है. दूसरी तरफ CLSA का भी यहां पर उलेक करते हैं, तो CLSA basically कह रहा है, कि जो RBI ने dispersal पर रोक लगाई है, उसका कुछ impact देखने को मिल सकता है, जब तक ये band जारी रहेगा, तब तक मुनाफ़े पे करीब-करीब 6% तक का impact आ सकता है, ये CLSA का कहना है, जेफरीज भी अपनी report न इतना बड़ा नहीं है, दोनों product के band पर जो कारोबार पर असर होगा, वो कम ही आतावा दिखाए देगा, क्योंकि पूरे अगर client-based का देखे तो AMI card का हिस्सा सिरफ 5% है, और इसका dispersal में 0.2% तक का ही योगदान है, तो जेफरीज इस पटिकलर मामले को लेकर चिंतित नही है, थोड़ा सा अगर reaction आएगा, वो knee-jerk reaction आएगा, जो शायद हम सुबह में देख चुके हैं, अब targets क्या उभर करार है, वो आपके सामने, मक्वाईरी जो जादा concern था, 9,190 का target दे रहा है, आउट performer की rating बर करार है, जेफरीज ने by call दिया हुआ, इस पर 9470 का इन का target है, औ हाँ पर समित मैं आप से पूछना चाहूंगी, stock तूटा और निश्ले लेवल से जो खुबसूरत recovery देखने को मिली है, screen पे, अब बताइए, क्या chances हैं, कि अगर कुछ बिगडे, अगर कोई level पार ना हो, तो एक बार फिर हम लोग को test कर सकते हैं, आज की जो recovery है, वो एक encouraging sign है ये stock के लिए, क्योंकि precisely ये stock ने 200 जो simple mowing average था, around 69.8 के असपाथ, वहीं पे हमने low मारा है और जो एक sharp recovery हम नहीं देखी है, तो यहां पे एक-दो दिनों का भी follow-up काफी important होगा, अगर follow-up आके 7450, 7470 के levels अगर ये reclaim करता है, तो प्रॉबली हम बो तो फिलाल तो आज के लिए, जो आज का low है 6900, ये for a time being एक important support low बने चुका है, और यहां पे अगर follow-up मोह के 7450, 70 के levels अगर ये break करता है, तो प्रॉबली ये stock में short term bottom भी हम form होते हुए दिख सकते हैं, तो ये राय हुई बजाज finance पर चलिए इस पीच, आप screens पर देख रहे प्रक्त हैं, ये छिखिड मानर फिलाव मानर ये विजा लगी की होते हैं, रिछान kissing भाय मेरी प्रॉबली ये अरे जाज करते हैं, इस ट知 or सकते हैं, एक और प्रॉँ घिख इनाज करिए था अक्नेसी, हम ली ये कि नेकांविस्टéma फिर्फरी होכानस्योंडा फिर्फूसर ups certainly 10 कि में किस्ट area अउना čाउमस, ट्रूसकल फिर्फूसरे. the date of first receipt so no excuses no sending last minute questions this is how it stacks up from the date of first receipt you will notice that pendency goes up and down which is not a bad thing so for instance if today October 31st we're seeing the data equity fundraising pendency is going up that's a good thing it means there are more applications there are more people wanting to raise capital so pendency in itself is not a bad thing in fact it is a good thing the bad thing is aging and so within SEBI now if the department is within the green or within the yellow which means less than one month or one to three months from first receipt of application they're doing okay the minute they go into the blue and the grey and you can imagine why I've set it as grey within the organization the minute it spills over there every officer in SEBI knows that they are accountable to answer to the chair as to why they are in the grey zone so as an example yesterday I took stock equity fundraising saying why are these three applications sitting there and what are we doing about why are they still sitting there and I was very happy to see that on the spot this was about 9.30 or 10 in the evening and I was on the phone call asking the officer why do you have three items which are more than six months one is subjudice so there's judicial intervention we cannot do anything and in two cases it is awaiting some other regulators approval so again we cannot do anything about it so as you can imagine the focus that we have on pendency and aging is because of the commitment that we made to each one of you here one year ago that to us we understand that in the markets time is money money is time and any delay on the part of the regulator causes huge not just inconvenience but actual cost to the market participants particularly to the issuers so as you can see we're doing a reasonably good job from pendency and aging not pendency but from aging which was pretty much significant numbers in the blue and grey zone we've now come down quite a lot in the case of mutual fund schemes oh wonderful less than one month so I presume that they are not complaining so what it really means is that you basically put in an application and before you know it SEBI has approved it because it's not even there as a pendency so the important thing is every part of the ecosystem needs to have the ability to respond instantly to the market and to the investor needs without the regulator coming in the way so this is our commitment that we wouldn't come in the way and this is our progress report similarly on AIF schemes you can see everything is in the green and yellow and compare that with March of last year where we had almost 71 items in the blue and grey and today there is zero in the case of REITs and INVITs of course these are few and far between but again you can see that there is very low pendency also in terms of pendency of registrations because it's not just about fundraising it is about new participants coming into the market and you know in the round table that we had earlier this morning there was a discussion about is it very onerous to really get things done in SEBI so this is again this was our commitment and here are the numbers if you look at AIFs again you know registration this is registration of somebody wanting to carry out this activity earlier there were lots and lots of cases over two dozen cases in the blue and grey today it's down to zero mutual funds down to zero portfolio managers there's one person sitting in three to six months otherwise all in green and yellows and so on so this was our commitment that we made to you that the regulator will not come in the way of your doing what you need to do in the market and this was our sort of status report on that now we'll see you now in the middle of the market we'll see you हुई है मोमेंटम अच्छा खासा 9800 के काफी करीब अब निफ्टी पहुँचता हुआ 117-118 अंकों का इजाफा स्क्रीन पर दिख रहा है और इसी तरह का माहौल अब निफ्टी बैंक में निफ्टी बैंक इन फाक्क कारिक्रम की शुरबात से 100 पॉइंट बढ़ चुका है 65 के बढ़त पर हमने कारिक्रम की शुरबात की थी अब 165 अंकों का इजाफा यहां पर देखने को मिल रहा है चले हमाई जानकारों ने जो ट्रेट्स दिये हैं उसको फटाफट से आपके रिकैप करते हैं एक जगा खाली रखी है पंकर्ज ने अपना पोर्टफोलियो आगे भरेंगे पूरा एक एक करके सभी ट्रेट्स पंकर्ज के पोर्टफोलियो में अब फिर GICRE ही है 270 टागे 230 का स्टॉप लॉस साथी साथ आप देखे रिटर्न क्या बंते दिखाई दे रहे हैं इस पुटिक्लियर ट्रेड में तो GICRE इन फाक्ट इनको फुड़ा सा प्रेश है 838 टागे 760 का स्टॉप लॉस रिटर्न्स देखे क्या बन रहे हैं तीनों ही ट्रेड्स में MRPL आज करीब 5% प्रेशर में हैं लेकिन CE Info Systems जाधा परसेंट ऊपर और PB Fintech करी 0.03% तक का योगदान इनके पोर्टफोलियो में देता हुआ साथ ही साथ लेकर आईए आशीश कयाल का पोर्टफोलियो नया ट्रेड है FDC 440 टागे 385 स्टॉप लॉस इंटलेक्ट डिजाइन अरीना 755 का टागे 666 स्टॉप लॉस उनों बिंडा 702 का टागे 619 का स्टॉप लॉस है रिटर्न्स देखे इस घंटे के तो यहां पर उनों मिंडा कॉंट्रिब्यूट कर रहा है थिंक तेजी में अब सॉरी कुछ कड़बर है वो टेक्निकल दिक्कत हो गई है तो आपके लिए हम वो डेटा पॉइंट्स नहीं लेकर आपाएंगे कि किसना स्टॉप कॉंट्रिब्यूट कर रहा है तेजी में at this point in time overall returns की situation यह दिखा सकते हैं 5.5% के रिटर्न आशीश के 4% के रिटर्न पंकच के समित के लिए जो अंडर परफॉर्म कर रहा है MRPL उसका प्रेशर बनता हुआ है का पॉर्टफोलियो अब माइनस 10% के नेगिटिव रिटर्न दे रहा है चले लेंगे एक ब्रेक ब्रेक के बाद फोकस रहेगा कम साइड या मैनेजिमेंट इसके लिए उतरदाई नहीं है यूजर्स को मनी कंट्रूल की सलहा है कि कोई भी निवेशन इंड़ने में से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलहा लें